सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास का वायदा करने वाली भारतीय जनता पार्टी ने क्या देश की जनता के साथ पक्षपात किया है? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9NEWS में। आपने तमाम काल सुने होंगे, लेकिन मित्र काल की चर्चा की जा रही है कि आखिर क्यों मित्र काल में यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री ने अपने मित्र और भाई का साथ दिया। क्या सच में सबका साथ, सबका विश्वास और सबके विकास की जो बात देश के प्रधानमंत्री करते हैं वो हो रहा है? क्योंकि प्रियंका गांधी साफ तौर पर कहती हुई नजर आई हैं कि जो आपसे वायदे किए जाते हैं ये वायदे झूठे हैं, किसी का साथ नहीं है, किसी का विकास नहीं है और किसी का विश्वास यहाँ पर नहीं जीता गया। क्यों? क्योंकि लगातार कहा जा रहा है कि देश के प्रधानमंत्री ने देश की जनता के साथ पक्षपात किया है। पहले आप इस वीडियो को देखिए।
तो मैं आप सबसे आग्रह करती हूं कि आप इस सच्चाई को पहचानें। अब देखें कि जब आपके प्रदेश में, देश में सरकार आती है तो किसके हित में काम कर रही है? क्या आपके हित में काम कर रही है कि किसी और के हित में काम कर रही है, कि अपने गिने चुने मित्रों के हित में काम कर रही है? जो सबका साथ सबका विकास का नारा था वो अब मित्र का साथ का नारा बन चुका है। कुछ ही महीनों में यहाँ छत्तीसगढ़ में चुनाव आ रहे हैं और फिर इसके बाद आम चुनाव आएंगे। चुनाव के समय कई बातें आएंगी आपके सामने। ये प्रयास होगा कि जाति की बात हो, ये प्रयास होगा कि आपकी बात हो। मैं आपसे आग्रह करती हूं, आप अपनी बात कहिए। आप भाजपा के नेताओं से ये पूछिए कि आपके लिए क्या किया, कि उनके देश की जो केंद्र में सरकार है, जो इससे पहले उनकी प्रदेश में सरकार थी, उन्होंने आपको आगे बढ़ाने के लिए क्या किया। और इसी आधार पर आप अपना वोट डालिए, इसी आधार पर अपना समर्थन दीजिए कि आपके काम करने वाली आपको सरकार मिले। मुझे कोई शक नहीं है कि जो आज प्रदेश में सरकार है वो आपके हित में काम कर रही है। जितनी सारी योजनाएं यहाँ पे लागू हुई हैं, मैंने कहा पहले, शायद किसी और प्रदेश में ना हो। यहाँ congress की सरकार है, राजस्थान में congress की सरकार है, अब हिमाचल में congress की सरकार आई है।
और आप इन सरकारों में देख सकते हैं, इन प्रदेशों में आप देख सकते हैं कि congress की सरकार होने से और भाजपा की सरकार होने से कितना फर्क है।
तो देखा आपने इस वीडियो को, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग गया होगा कि किस तरीके से यहाँ पर प्रियंका गांधी आग बबूला हो चुकी है और प्रियंका गांधी ने यहाँ पर बड़े खुलासे किए। उन्होंने साफ तौर पर अडानी को घेरते हुए देश की सरकार से सवाल पूछे और ये भी कहा है कि आप जनता आपको चुनती है, जनता आपको बनाती है, लेकिन जनता के साथ ही आप दुराचार करते हैं, दुष्व्यवहार करते हैं, पक्षपात करते हैं। लेकिन आने वाले समय में क्या ये जो काले चिट्ठे हैं वो खुल जाएंगे? क्या सच में जो नारा विपक्ष ने तैयार किया है कि मोदी अडानी भाई भाई, ये नारा सिद्ध हो जाएगा? आज के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9news।